Hello students, welcome to my channel. आज जो है हम Exercise 5.1 का क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे Arithmetic Progression का। यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं, write first four terms of the APs. यहाँ पर हमें जो है पहले चार टर्म जो है एक एपी के जो है लिखने हैं। उसके बाद फर्दर क्या क्वेश्चन कह रहा है, when the first term a, first term जो है यहाँ पर ए है और कॉमन डिफरेंस जो है वो डी के बराबर है। उसके बाद यहाँ पर हमें गिवन है कि ए का वैल्यू क्या है और कॉमन डिफरेंस जो है वो किसके बराबर है। यहाँ पर हमें फाइंड आउट करने हैं फर्स्ट फोर टर्म्स एपी के। तो किस तरीके से हम करेंगे वो देखते हैं। यहाँ पर हमें जो है पहला क्वेश्चन इस तरीके से है, इसको देखते हैं कैसे करेंगे इसको। यहाँ पर हमें जो है ए यानी फर्स्ट टर्म जो है वो 10 है और यहाँ पर कॉमन डिफरेंस क्या है यहाँ पर या, यानी 10 है। तो इसको किस तरीके से करेंगे, हम सॉल्यूशन लिखेंगे। तो फर्स्ट टर्म जो है ठीक है वो ए के साथ हम डिनोट करते हैं, तो वो क्या है हमें 10 है। तो ए टू जो है ठीक है, ए टू जो है वो सेकंड टर्म है, तो उसको किस तरीके से करेंगे, ए यानी फर्स्ट टर्म प्लस डी, तो इस तरीके से आएगा हमें। तो यहाँ पर जो है हमें क्या आएगा 10 प्लस 10, ठीक है, उसके बाद वो 20 है। तो ए टू हमें जो है किसके बराबर आ गई, 20 के बराबर। ए थ्री करते हैं तो ए थ्री किसके बराबर, ए टू प्लस डी, ठीक है। तो यहाँ पर ए टू हमें 20 आ गई और प्लस डी, सॉरी डी जो है हमें 10 है, ठीक है 10। तो यहाँ पर क्या आ गया हमें 30। तो इसी तरीके से ए फोर किसके बराबर आएंगे, 40 के बराबर। ऐसी जो है तो यहाँ पर लिखेंगे हम therefore A P equal to क्या आएगा वो 10, फिर 20, 30 एंड 40। पहले चार निकालने थे वो ये चार हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो है नेक्स्ट करते हैं, इसका सोल्यूशन लिखेंगे। यहाँ पर किस तरीके से इसको करेंगे, तो यहाँ पर हमें जो है फर्स्ट टर्म तो माइनस टू आएंगी, ठीक है। सेकंड टर्म यानी ए टू वो क्या है किसके अब ए प्लस डी, ठीक है। ए क्या है माइनस टू प्लस डी क्या है, कॉमन डिफरेंस जो है ज़ीरो है, ठीक है। तो ज़ीरो लिखेंगे, वापस आ गया 2 ही, ठीक है। इसी तरीके से ए थ्री क्या होगा, ए थ्री जो है ए टू प्लस डी, तो यहाँ पर ए टू क्या है हमें, ये ए टू आ गई तो माइनस टू ही प्लस ज़ीरो, तो यहाँ पर जो है माइनस टू। इसके बाद जो है ए फोर जो है वो भी आएंगे इस तरीके से माइनस टू ही। तो यहाँ पर ए पी क्या बना हमें, Minus two minus two minus two minus two, इस तरीके से ये ए पी बना। नेक्स्ट पार्ट यहाँ पर है, ठीक है, इसका सोल्यूशन देखते हैं किस तरीके से इसको करेंगे। तो यहाँ पर जो है हमें फर्स्ट टर्म जो है वो फोर है, ठीक है, कॉमन डिफरेंस हमें देके हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, A two so A plus D, तो यहाँ पर फोर प्लस माइनस थ्री, ठीक है, तो यहाँ पर आएगा फोर माइनस थ्री, तो वो क्या आ गया हमें वन। उसके बाद ए थ्री करते हैं, ठीक है, तो वो यहाँ पर आएगा ए टू हमें वन के बराबर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर जो है ए थ्री ये हो गया A two minus A two plus sorry D, तो यहाँ पर ए टू क्या है हमें वन और यहाँ पर प्लस माइनस थ्री, ठीक है, इसको यहाँ पर फर्दर करते हैं तो यहाँ पर आएगा हमें इस तरीके से, और यहाँ पर ए टू का वैल्यू हमें क्या आएगा माइनस टू, इस तरीके से आ गया। अब जो है इसी तरीके से ए फोर, तो उसको A three plus D, A three क्या है हमें, वो हमें जो है माइनस टू है, और यहाँ पर जो है प्लस माइनस थ्री, इसको जब हम करेंगे माइनस टू माइनस थ्री, ये आ गया यहाँ पर माइनस फाइव, तो यहाँ पर हमें जो है ए फोर आ गई इसके बराबर, ठीक है। सो देयरफॉर ए पी किसके बराबर आएगा हमें, तो पहली टर्म जो है फोर है, सेकंड वन वन, फिर जो है माइनस टू, फिर जो है फाइव। इस तरीके से हमें पहले चार जो है ए पीस इस तरीके से मिले। नेक्स्ट पार्ट करते हैं इसी क्वेश्चन का, तो इस तरीके से यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर सोल्यूशन लिखते हैं इसका। यहाँ पर हमें ए किसके बराबर है, माइनस वन के बराबर। डी को मैं लिख सकता हूँ वन बाई टू को हम लिख सकते हैं ऐसे ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखते हैं इसके टर्म चार, तो यहाँ पर पहली वाली तो माइनस वन है, तो ए टू किसके बराबर, ए प्लस डी, तो यहाँ पर minus one plus zero point five, वो क्या आ गया माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। इसी तरीके से ए थ्री जो है वो क्या होंगी माइनस यानी A two, A two plus D, तो वो क्या है minus zero point five plus zero point five, वो किसके बराबर, ज़ीरो के बराबर, ठीक है, ज़ीरो के बराबर आ गई। उसके बाद ए फोर देखते हैं, ए फोर क्या है हमें, वो आएंगे हमें A three plus D, A three जो है वो हमें ज़ीरो और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फाइव, वो आ गया हमें ज़ीरो पॉइंट फाइव आंसर इसका। तो यहाँ पर लिखेंगे therefore ए पी इक्वल टू किसके बराबर? Minus one, minus zero point five, zero, यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फाइव। इस तरीके से हमें जो है ये आ गया यहाँ पर। लास्ट वाला है अब इसका, तो इसको देखते हैं सोल्यूशन इसका। यहाँ पर ए फर्स्ट टर्म जो है minus one point two five, ठीक है। अब जो है ए टू देखते हैं, ए टू क्या है, A one, A plus D, ठीक है। तो यहाँ पर minus one point two five plus minus ही है, ठीक है। यहाँ पर minus zero point two five, ठीक है। यहाँ पर further A two equal to minus one point two five minus zero point two five, वो आएगा माइनस वन पॉइंट फाइव ज़ीरो। इसके बाद ए थ्री जो है वो बनेगी minus one point seven five, A four जो है माइनस टू। इस तरीके से जो है यहाँ पर ए पी लिखेंगे हम, therefore A P equal to यहाँ पर आएगा हमें ए पी पहले जो है minus one point two five, next one is minus one point five zero, minus one point seven five and last one is minus two. इस तरीके से हमें जो है ये चार ए पीज मिले। इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप हमें फॉलो कर सकते हो Facebook पर, इंस्टा पर और Telegram पर। यहाँ पर जो है हम Facebook पर और इंस्टा पर जो है शॉर्ट वीडियो जो है वो अपलोड करते हैं, शॉर्ट्स अपलोड करते हैं, जिसकी वजह से जो है आप वहाँ पर क्विक जो है इन लिमिटेड टाइम में जो है आप नॉलेज गेन कर सकते हो। इसके साथ साथ जो है आप Telegram पर जो है हमें Subscribe कर सकते हो। वहाँ पर जो है आपको फ्री ऑन कॉस्ट नोट्स मिलेंगे class 8th से लेकर ट्वेल्थ तक। वहाँ पर जो है फ्री ऑन कॉस्ट जो है आपको नोट्स मिलेंगे, वहाँ पर जो है आप डाउनलोड कर सकते हो और अपनी जो है एग्ज़ाम प्रिपरेशन जो है वो अच्छे तरीके से कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।